हेलो दोस्तों, Bonjour India channel में फिर से आपका स्वागत है। ये जो आप स्नोफॉल देख रहे हैं ये 26 जनवरी रिपब्लिक डे की स्नोफॉल है पहलगाम में। उसके बाद से अभी तक कोई स्नोफॉल नहीं हुई है दोस्तों। आगे भी आप कुछ वीडियोस देखेंगे, पहलगाम के ही मोस्टली हैं, कुछ सोनमर्ग के हैं, सब इसी डेट्स के अराउंड के हैं। जैसा मैंने आपको कम्युनिटी पोस्ट में बताया था, मैं अभी इन डिटेल पूरे कैब रेट्स आपको बताने वाला हूँ, पहलगाम के लिए, सोनमर्ग के लिए, गुलमर्ग के लिए। साथ ही होटल रेट्स क्या चल रहे हैं वो भी बताऊंगा। और बहुत ही ज़रूरी इंफॉर्मेशन आपके लिए कि 15 मार्च के बाद क्या रेट्स होने वाले हैं, क्योंकि समर सीज़न आएगा, क्राउड बढ़ेगा, तो क्या रेट्स होने वाले होटल्स के वो भी आपको बताऊंगा दोस्तों। ये सारे वीडियो जो आप देख रहे हैं ये सदफ पटेल ने भेजे हैं, तो आप उनको ज़रूर फॉलो करें इंस्टाग्राम में, उनका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा, क्योंकि हमारे व्यूअर्स के लिए ही, आप लोगों के लिए ही उन्होंने इतने सारे वीडियोस, फ़ोटोज़ भेजे हैं। तो दोस्तों, कैब्स एंड होटल रेट्स पे जाने से पहले कोविड सिचुएशन के बारे में आपको बता दूं, रूल्स वही हैं, आपके पास वैक्सीनेशन के सर्टिफिकेट्स हैं तो आपको टेस्ट नहीं किया जाएगा एयरपोर्ट पे, या फिर आपके पास RT-PCR report होनी चाहिए जो कि 3 दिन से ज़्यादा पुरानी नहीं होनी चाहिए। हमारे बहुत से व्यूअर्स वीकेंड लॉकडाउन को लेकर परेशान हैं, तो दोस्तों वीकेंड लॉकडाउन का टूरिस्ट पे कोई असर नहीं है। रूल्स में तो ये भी था कि पहलगाम गुलमर्ग में एंट्री से पहले आपको रैपिड एंटीजन टेस्ट किया जाएगा, बट कोई टेस्ट नहीं किया जा रहा है। अगर प्रैक्टिकली आप पूछो, जितने हमारे व्यूअर्स सब्सक्राइबर्स अभी वहाँ से आ रहे हैं वापस, उन्होंने बताया कहीं पर भी टेस्ट नहीं किया गया, कहीं कहीं पे वैक्सीनेशन सर्टिफिकेट दिखाने को बोला जा रहा है, बट टेस्ट कहीं पर भी नहीं हो रहा दोस्तों। वीकेंड लॉकडाउन में भी सारे गार्डन्स और सारे टूरिस्ट स्पॉट्स खुले हैं दोस्तों, तो आप बेफिक्र होकर वीकेंड में भी जा सकते हैं। और एक ज़रूरी बात दोस्तों, अभी लैंडस्लाइड्स काफ़ी हो रहे हैं, तो बाय रोड आना अवॉइड करें, श्रीनगर तक फ्लाइट से आने का ट्राई करें दोस्तों। और ये जो स्नोफॉल है ये भी रिपब्लिक डे के दिन की है, पहलगाम की स्नोफॉल है दोस्तों। तो चलो कैब रेट्स की बात करते हैं। अभी अगर आप कैब लेते हो श्रीनगर से, तो छोटी गाड़ी के लिए लेट से आप कपल हो तो आपके लिए अराउंड 2200 से लेकर 2400 तक आपको कैब्स मिल जाएगी दोस्तों। अगर आपका ट्रिप लंबा है, लेट से 7 डेज़ का है, तो इससे भी कम हो सकता है दोस्तों। और ये जो रेट्स आपको मैं बता रहा हूँ ये फुल ट्रिप के लिए रेट है, means right from arrival to departure cab आपके साथ रहेगी, उसके लिए ये रेट है। अगर आप एक दिन के लिए ले रहे हो या 2 दिन के लिए ले रहे हो तो उसके लिए ये कैब रेट नहीं है, उसके लिए ज़्यादा लगेगा दोस्तों। इसमें पेट्रोल इंक्लूडेड रहता है और साथ ही अराइवल डिपार्चर दोनों के रेट्स इंक्लूडेड है। अगर आप सिर्फ अराइवल की बात करो, अभी जो रेट्स चल रहे हैं गवर्नमेंट रेट्स 700 रुपीज़ है दोस्तों। एयरपोर्ट से लेकर dal lake तक अगर आप कैब लेते हैं तो 700 रुपये आपको देने पड़ते। फिर आप लोकल साइट सीइंग के अलग से पैसे दोगे, फिर डिपार्चर के अलग से पैसे दोगे, तो उससे अच्छा कि आप ओवरऑल बुक करो पर डे बेसिस पे, वो आपको ज़्यादा किफ़ायती पड़ेगा। पहलगाम पहुंचने के बाद आपको लोकल टैक्सी यूनियन से ही कैब लेनी होगी। यहाँ पे आपको अराउंड 2000 से 3000 में अरू वैली, बेताब वैली और चंदनवारी के लिए कैब्स मिल जाते हैं दोस्तों। और ध्यान रखिए, ड्राइवर आपके साथ जो होगा वो ऑनेस्ट होना चाहिए, वरना अगर सेटिंग हो गई तो इससे ज़्यादा भी रेट्स आपको देने पड़ सकते हैं। ये आपके सामने पहलगाम की स्नोफॉल वीडियो है। 26 जैन के रिपब्लिक डे के दिन स्नोफॉल हुई थी। उसके बाद से मैंने आपको बताया जैसे कहीं भी स्नोफॉल नहीं हुई है दोस्तों। तो चलो दोस्तों अब गुलमर्ग की बात करते हैं। तो मैंने जो आपको कैब रेट्स बताएं, आपको आपका ड्राइवर तनमर्ग तक ड्रॉप कर देगा। तनमर्ग से सेपरेट चेन वाली गाड़ी चलेगी। अभी चेन वाली गाड़ी ही चल रही है दोस्तों। तो Tanmarg to Gulmarg and return around 2000 आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं, और बहुत ज़्यादा रश हुआ तो इससे ज़्यादा भी हो सकता है दोस्तों। अभी जो एडमिनिस्ट्रेशन की ऑर्डर है, चेन वाली गाड़ी ही आगे जा रही है तनमर्ग से। हो सकता है मार्च में ये ऑर्डर्स हट जाए दोस्तों, फिर आपकी जो कैब है वो डायरेक्ट जाएगी गुलमर्ग तक। बहुत लोग ड्रंग वाटरफॉल के बारे में पूछते हैं। ये आपके सामने ड्रंग वाटरफॉल इस समय बहुत खूबसूरत दिखती है दोस्तों। तो तनमर्ग से इसके लिए टैक्सी मिलती है। अगर आप यूनियन वाली टैक्सी पे जाएंगे तो 1500 से 2000 वो ले लेंगे। 4 किलोमीटर है तनमर्ग से। लेकिन अगर आप अपने ड्राइवर को बोलते हैं तो 1000 तक आप एक्सपेक्ट कर सकते हैं कि आपका काम हो जाएगा। अब हम सोनमर्ग की बात करते हैं दोस्तों। सोनमर्ग में आपको आपका ड्राइवर गगनगीर तक ले जाएगा, वहाँ से चेन वाली गाड़ी चलेगी सोनमर्ग तक। वहाँ गगनगीर से अराउंड आपको 4 से 5 हज़ार एक कैब के लिए लगेंगे सोनमर्ग पहुँचने में। चेन वाली गाड़ी चलेगी दोस्तों। अगर आप ग्रुप में हैं, 2-3 गाड़ी ले रहे हो तब ये कुछ कम हो जाएगा, बट ऐसे तो आप 4000 मिनिमम मान के चलो कि आपको गगनगीर से सोनमर्ग के लिए लग ही जाएगा दोस्तों। इसलिए मैंने सोनमर्ग के लिए ज़्यादा आपको रिकमेंड नहीं किया। इस वक्त बहुत ज़्यादा ट्रांसपोर्टेशन में वहाँ खर्चा हो रहा है। मेरे अकॉर्डिंग सोनमर्ग सबसे खूबसूरत ऑटम में रहती है दोस्तों। स्नो में खूबसूरती पता नहीं लगती, चारों तरफ बस वाइट ब्यूटी ही दिखती है। अगर आप ऑटम में आएंगे सोनमर्ग तब आपको इतने पैसे नहीं देने पड़ेंगे, डायरेक्ट कैब जाएगी सोनमर्ग तक। अभी भी बहुत से टूरिस्ट वहां जा रहे हैं क्योंकि सबसे ज़्यादा स्नोफॉल सोनमर्ग में ही होती है, सबसे ज़्यादा थिक कवर जो है सोनमर्ग में ही पाई जाती है दोस्तों। तो ये आपके बजट पे है, अगर आप वहाँ जाना चाहते हैं तो जा सकते हैं दोस्तों। ये हो गई कैब्स की बात है दोस्तों। अब हम होटल्स की बात करते हैं। अगर आप प्रॉपर 3 स्टार पे जाओगे, क्योंकि इस मौसम में प्रॉपर 3 स्टार ही लोग प्रेफर करते हैं, तो फेब के जो ऑनलाइन रेट्स चल रहे हैं अभी वो अराउंड 7,500 8,000 से स्टार्टिंग है। जनवरी से ऊपर हो गए हैं रेट्स। अभी कुछ दिन पहले तो 5.5 तक 6 तक अवेलेबल थे, बट अभी वही होटल 7.5 8 तक मिल रहे हैं दोस्तों। इसमें भी आपका ओनली ब्रेकफास्ट इंक्लूडेड है, डिनर इंक्लूडेड नहीं है। पहलगाम की आप बात करें तो 7,000 में आपको प्रॉपर 3 स्टार मिल रहे दोस्तों विद ब्रेकफास्ट। तो ये सारे ऑनलाइन रेट्स है दोस्तों, आप ऑनलाइन चेक करो आपको पता लग जाएगा। इससे ज़्यादा ही रेट्स हमें मिल रहे हैं। जिनके साथ हम गए थे ट्रैवल में कश्मीर, वो इससे कम में ब्रेकफास्ट और डिनर अरेंज करा रहे हैं क्योंकि ये लोग लोकल एजेंसी हैं। अभी हमारे बहुत से व्यूअर्स ने भी इनके साथ ट्रिप किया है तो उन्होंने अराउंड 25 to 30% save किए ऑनलाइन रेट्स के मुकाबले में और उन्हें ब्रेकफास्ट डिनर दोनों मिला दोस्तों। फॉर एग्जांपल ये अल्पाइन रिज जो होटल है दोस्तों 3 स्टार है, सेंट्रल हीटेड, बहुत ही पॉपुलर है। ये ऑनलाइन आप अभी देखोगे तो 12,700 ये दिखा रहे हैं। तो रुफैद जी ये सेम होटल को अराउंड 8,000 में दे रहे हैं with breakfast and dinner included. Sonamarg की बात करें तो वहाँ कोई भी अभी आपको बजट 3 स्टार होटल अवेलेबल नहीं है। बहुत ज़्यादा माइनस में टेम्परेचर चली गई है तो 3 स्टार सारे क्लोज हो गए हैं, ओनली 4 स्टार ऑपरेट कर रहे हैं, वो भी ज़्यादातर गगनगीर से। सोनमर्ग में जो होटल है 4 स्टार उनका रेट अराउंड 10,000 14,000 ऐसा चल रहा है पर डे पे। इसके साथ ही आप बजट में ट्रैवल करना चाहते हैं, श्रीनगर से करना चाहते हैं तो वहाँ भी काफ़ी कम रेट्स में सेंट्रल हीटेड होटल्स ये प्रोवाइड कर रहे हैं, उसके लिए आप इनको कांटेक्ट कर सकते हैं दोस्तों। तो ये सारे जो रेट्स है ये मैंने आपको बताया है फेब के लिए। मार्च 15 के बाद दोस्तों रेट्स और बढ़ जाएंगे, क्योंकि मार्च अप्रैल में सबसे ज़्यादा टूरिस्ट आते हो दोस्तों Kashmir में, तो आप इन रेट्स से भी ज़्यादा रेट्स एक्सपेक्ट कर सकते हो मार्च 15 के बाद। कैब्स रेट मोर और लेस सेम रहेंगे, बट अगर ज़्यादा क्राउड हुआ तो कैब रेट्स भी बढ़ जाएंगे दोस्तों। तो अगर आप अपनी ट्रिप मार्च 15 से पहले प्लान कर रहे हो तो आपको पैसे कम देने पड़ेंगे और मार्च 15 के बाद आपको ज़्यादा खर्चा आएगा अगर आप गुलमर्ग पहलगाम में स्टे करते हो। तो दोस्तों मेरे अकॉर्डिंग बेस्ट रहेगा श्रीनगर में आप स्टे करें, 2 दिन आप हाउस बोट में रह लें, 2 दिन आप सेंट्रल हीटेड होटल में रह लें। एकोमोडेशन में इतना ज़्यादा पैसे खर्च करने से अच्छा है कि आप एक्सप्लोर करने में पैसे खर्च करें, खाने पीने पे करें। मेरा पैशन है आप लोगों को अच्छे से गाइड करना, आपके पैसे बचाना। दोस्तों आने वाले वीडियोस में मैं शेयर्ड कैब्स के बारे में भी इंफॉर्मेशन ला रहा हूँ आप लोगों के लिए, खासकर जो सोलो ट्रैवलर्स हैं जिनके साथ फैमिली नहीं है, कैसे वो श्रीनगर से गुलमर्ग, पहलगाम, सोनमर्ग पहुँच सकते हैं शेयर्ड कैब्स के थ्रू, वो आपसे मैं जल्द ही शेयर करूँगा दोस्तों। हालांकि शेयर्ड कैब की जर्नी इतनी आसान नहीं होती, क्योंकि आपको श्रीनगर मेन टाउन से शेयर्ड कैब्स नहीं मिलते, आपको थोड़ा आउट ऑफ सिटी जाना पड़ता है। बट एडवेंचरस होती है जर्नी, थोड़ा टाइम टेकिंग होता है, बट पैसे बहुत ही कम लगते हैं, इसलिए ये सोलो ट्रैवलर्स के लिए, स्पेशली जो स्टूडेंट्स हैं उनके लिए एक अच्छा ऑप्शन रहता है दोस्तों। तो उम्मीद करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छी लगी होगी। मिलते हैं हम जल्द ही नए अपडेट के साथ, तब तक के लिए गुड बाय, टेक केयर, जय हिंद।